नमस्कार, VKBNews की खास पेशकश देश प्रदेश दुनिया में आपका बहुत बहुत स्वागत है। प्रदेश में कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के खतरे को देखते हुए सरकार ने रैपिड आरटीपीसीआर जांच की दर तय कर दी है। वहीं प्रदेश में आज से पहली से सातवीं की कक्षाएं भी शुरू हो गई है, जिसे लेकर तरह-तरह की प्रतिक्रियाएं सामने आ रही है। इसी बीच सरकार ने फैसला लिया है कि राज्य के सभी गांवों में पुस्तकांश गांव योजना साकार किया जाएगा। राज्य मंत्रिमंडल की बैठक में इसे मंजूरी दी गई है। तो ठाकरे सरकार ने तय किया है कि विधानसभा अध्यक्ष का चुनाव गुप्त मतदान की बजाय ध्वनि मत से किया जाएगा। इसकी आशंका पहले से ही भाजपा ने जताई थी। उसने इस चुनाव के लिए सरकार को सीधी चुनौती भी दी थी। उधर प्रदेश की सरकार ने राज्यपाल के अधिकारों में कटौती करने का फैसला किया है। राज्य मंत्रिमंडल की बैठक में महाराष्ट्र सार्वजनिक विश्वविद्यालय अधिनियम 2016 में संशोधन करने की मंजूरी दे दी गई है। प्रदेश की पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के खतरे को देखते हुए प्रदेश की ठाकरे सरकार हर संभव एहतियात बरत रही है। साथ ही कोशिश कर रही है कि इस महामारी काल में प्रदेश के लोगों को हर तरह की राहत मिल सके। इसी क्रम में राज्य सरकार ने कोरोना की जांच के लिए राज्य के निजी प्रयोगशाला में रैपिड आरटीपीसीआर जांच की दर उन्नीस सौ रुपये तय की है। स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे ने बताया कि परंपरागत आरटीपीसीआर जांच की तुलना में रैपिड आरटीपीसीआर जांच का परिणाम 15 से 20 मिनट में मिल जाता है। रैपिड आरटीपीसीआर की जांच आमतौर पर विमान व रेलवे यात्रा के लिए की जाती है। इसके अलावा मेडिकल इमरजेंसी के दौरान भी इस तरह की जांच की जाती है। इसीलिए जांच की दर तय करने की दिशा में कदम उठाया गया है। दरअसल महामारी के इस दौर में राज्य प्रयोगशालाओं की संख्या में काफी बढ़ोतरी हुई है। अधिक पैसे लेने की शिकायतें मिलने के बाद रैपिड आरटीपीसीआर की दर निश्चित करने के लिए एक कमेटी गठित की गई थी। कमेटी ने सभी पहलुओं पर विचार करने के बाद अपनी रिपोर्ट दी है, जिस पर गौर करने के बाद राज्य के किसी भी इलाके में स्थित रैपिड आरटीपीसीआर की दर उन्नीस सौ पचहत्तर रुपये तय की गई है। सर्वसाधारण आरटीपीसीआर की जांच की दर 6 दिसंबर 2021 को राज्य सरकार की ओर से राज्य सरकार की ओर से जारी शासनादेश के अनुसार रहेगी। ये दर राज्य सरकार के अगले आदेश तक लागू रहेगी। महाराष्ट्र में कोरोना के खौफ के बीच स्कूल फिर खुल गए हैं। आदेश के अनुसार स्कूलों को सभी कोविड 19 प्रोटोकॉल का पालन करने के लिए कहा गया है, जबकि उन शिक्षकों और गैर शिक्षण कर्मचारियों के लिए आरटीपीसीआर परीक्षण अनिवार्य कर दिया गया है, जिनका अभी तक पूरी तरह से टीकाकरण नहीं हुआ है। पहली कक्षा के बच्चों की 50% उपस्थिति होगी। साथ ही सोशल डिस्टेंसिंग, सैनिटाइजेशन और थर्मल स्कैनिंग की भी सुविधा की गई है। इससे पहले प्राइमरी और मिडिल क्लास के छात्रों के लिए स्कूल दिसंबर के पहले सप्ताह में फिर से खुलने वाले थे, लेकिन अधिकारियों ने ओमिक्रॉन वेरिएंट के कारण इसे स्थगित करने का फैसला किया था। ओमिक्रॉन के बढ़ते संक्रमण पर मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने कहा कि कोरोना टीके की दोनों खुराक सभी को देने के लिए प्रशासन को हर संभव प्रयास करने के निर्देश दिए हैं। इसी बीच राज्य मंत्रिमंडल की बैठक में स्वास्थ्य विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव डॉक्टर प्रदीप व्यास ने कहा कि प्रदेश में ओमिक्रॉन वेरिएंट के मरीज मिल रहे हैं। अगले महीने जनवरी में बड़े पैमाने पर मरीज ओमिक्रॉन वेरिएंट के चपेट में आ सकते हैं। इस आशंका के बीच स्कूल खोले जाने के फैसले पर मिलीजुली प्रतिक्रियाएं आ रही है। कुछ ने कहा ये कदम घातक हो सकता है। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने राज्य के सभी जिलों में पुस्तकों का गांव योजना शुरू करने का प्रस्ताव रखा था। उसी के अनुसार राज्य के सभी गांवों में पुस्तकांचे गांव, पुस्तकों का गांव योजना साकार किया जाएगा। बुधवार को हुई राज्य मंत्रिमंडल की बैठक में इसे मंजूरी दी गई है। पहले चरण में राज्य के छह राजस्व विभागों और दूसरे चरण में प्रत्येक जिले में पुस्तकों का गांव तैयार किया जाएगा। इस योजना के लिए पर्यटन स्थलों, तीर्थ क्षेत्रों, साहित्य से जुड़े गांव, केंद्र राज्य संरक्षित स्मारक, कृषि पर्यटन केंद्र जैसे स्थानों का चयन किया जाएगा। इस योजना के लिए 19 करोड़ नवासी लाख रुपए खर्च को मंजूरी दी गई है। फिलहाल महाबलेश्वर के समीप स्थित भिलार गांव में ये योजना शुरू की गई है। इस योजना का क्रियान्वयन राज्य मराठी विकास संस्था के माध्यम से किया जाएगा। भिलार गांव को पुस्तक गांव बनाने का चयन लंबी प्रक्रिया के बाद किया गया। यह गांव हाईवे से 33 किलोमीटर और महाबलेश्वर से 14 किलोमीटर दूर है। टूरिस्ट प्लेस महाबलेश्वर के नजदीक इस गांव को सजाने के लिए ठाणे के स्वत्व समूह ने विशेष भूमिका निभाई। समूह के कलाकारों ने तीन दिन तक गांव में वॉल पेंटिंग की। प्रत्येक घर में 400 से 450 पुस्तकें रखी गई है। इन पुस्तकों का चयन साहित्यकार, ग्रंथपाल, प्राध्यापकों की एक टीम ने किया है। इस गांव में हिंदी सिनेमा के सुप्रसिद्ध संगीतकार नौशाद और गीतकार आनंद बख्शी का भी जुड़ाव रहा है। अगले चरण में हिंदी और अंग्रेजी की किताबें भी उपलब्ध होंगी। पुस्तक गांव में डेढ़ लाख किताबें उपलब्ध कराने की योजना है। ठाकरे सरकार ने तय किया है कि विधानसभा अध्यक्ष का चुनाव गुप्त मतदान की बजाय ध्वनि मत से किया जाएगा। विधानसभा के नियम समिति की बैठक में इसे मंजूरी दी गई है। इस दौरान बैठक में मौजूद भाजपा विधायकों ने इसका विरोध किया। 22 दिसंबर से शुरू हो रहे विधानमंडल के शीतकालीन सत्र के पहले दिन इस प्रस्ताव को मंजूरी के लिए सदन में पेश किया जाएगा। बैठक के दौरान भाजपा के सदस्यों ने ये कहकर इस प्रस्ताव का विरोध किया कि उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु, तेलंगाना व आंध्र प्रदेश जैसे राज्यों में गुप्त मतदान से विधानसभा अध्यक्ष व विधान परिषद सभापति का चुनाव होता है, पर महाराष्ट्र में ये पद्धति बदलने की क्या जरूरत आ गई। गौरतलब है कि महाराष्ट्र विधानसभा अध्यक्ष का पद रिक्त है। इस सत्र में विधानसभा अध्यक्ष का चुनाव होने वाला है। क्रॉस वोटिंग से बचने के लिए सत्ताधारी दलों ने नियम में बदलाव का फैसला लिया है। गौरतलब है कि भाजपा को विधान परिषद की छह में से चार सीटों पर मिली जीत से उत्साहित भाजपा के अध्यक्ष चंद्रकांत पाटिल ने कल ही कहा था कि मैं सरकार को विधानसभा अध्यक्ष पद का चुनाव गुप्त मतदान के जरिए कराने की चुनौती देता हूं। फिर महाविकास आघाड़ी को पता चल जाएगा कि विधानसभा अध्यक्ष किस दल का चुना जाएगा। सरकार के फैसले से भाजपा को एक बार फिर प्रत्यारोप का मौका मिल गया है, क्योंकि चंद्रकांत पाटिल ने आशंका व्यक्त की थी कि सरकार नियमों में बदलाव करके खुले मतदान का तरीका अपनाने वाली है।
प्रदेश की सरकार ने राज्यपाल के अधिकारों में कटौती करने का फैसला किया है। राज्य मंत्रिमंडल की बैठक में महाराष्ट्र सार्वजनिक विश्वविद्यालय अधिनियम 2016 में संशोधन करने के लिए मंजूरी दे दी गई है। संशोधन के अनुसार राज्य सरकार की सिफारिश के अनुसार राज्यपाल को नियुक्ति करनी होगी, जबकि प्रदेश के उच्च व तकनीकी शिक्षा मंत्री अब विश्वविद्यालयों के प्रो वाइस चांसलर होंगे। सूत्रों के अनुसार विश्वविद्यालयों में कुलपति की नियुक्ति के लिए गठित की जाने वाली समिति इस पद के लिए कम से कम पाँच नामों की सिफारिश राज्य सरकार से करेगी। इसके बाद राज्य सरकार इन पाँच नामों में से दो नामों की सिफारिश राज्यपाल से करेगी। महाराष्ट्र सार्वजनिक विश्वविद्यालय अधिनियम 2016 में धारा 9 अ को शामिल करके प्रो वाइस चांसलर पद का प्रावधान करने को मंजूरी दी गई है। इसके अनुसार उच्च व तकनीकी शिक्षा मंत्री विश्वविद्यालयों के प्रो वाइस चांसलर होंगे। इसके पहले सरकार ने राष्ट्रीय शैक्षणिक नीति को प्रभावी रूप से लागू करने और राज्य में उच्च व तकनीकी शिक्षा का दर्जा बढ़ाने के लिए महाराष्ट्र सार्वजनिक विश्वविद्यालय अधिनियम 2016 में संशोधन के लिए विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के पूर्व अध्यक्ष डॉक्टर सुखदेव थोरात की अध्यक्षता में समिति गठित की गई थी। इस समिति की रिपोर्ट के अनुसार अधिनियम में कई संशोधन प्रस्तावित किए गए हैं। इसके तहत मराठी भाषा साहित्य के जतन और संवर्धक के लिए एक मंडल की स्थापना की जाएगी।
केंद्रीय कैबिनेट ने देश में लड़कियों की शादी के लिए भी न्यूनतम आयु 21 साल करने की मंजूरी दे दी है। जी हां, साथ ही सरकार बाल विवाह निषेध अधिनियम, विशेष विवाह अधिनियम और हिंदू विवाह अधिनियम में बदलाव करने के बारे में विचार कर रही है। तो आज और कल यानी 17 दिसंबर को हड़ताल की वजह से बैंक का कामकाज प्रभावित रहेगा। 9 लाख बैंक कर्मचारियों के हड़ताल पर जाने से चेक क्लियरेंस, फंड ट्रांसफर प्रभावित होगा। उधर पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट ने साफ किया कि अगर दो वयस्क आपसी सहमति से कुछ दिन साथ रहे तो इसका अर्थ यह नहीं है कि वास्तव में रिलेशनशिप में है। इसकी इसकी कुछ अर्हताएं। वही चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर ने एक बार फिर से बिहार के सीएम नीतीश कुमार के साथ काम करने की इच्छा जताई है। वहीं उन्होंने कहा कि राहुल गांधी भी प्रधानमंत्री बन सकते हैं। इसी बीच सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने कहा कि अगर किसान नेता राकेश टिकैत चुनाव लड़ना चाहे तो वे उनका स्वागत करेंगे, फैसला उनको लेना है। देश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ। भारत में जल्द ही लड़कियों की शादी के लिए भी न्यूनतम आयु 18 की बजाय 21 साल हो सकती है। इससे संबंधित प्रस्ताव को बुधवार केंद्रीय कैबिनेट से मंजूरी मिल गई है। पीएम मोदी ने बीते साल ही स्वतंत्रता दिवस के मौके पर देश को यह बताया था कि प्रस्ताव पर समीक्षा की जा रही है। पीएम मोदी ने अपने भाषण में कहा था कि यह सरकार लगातार बेटियों और बहनों के स्वास्थ्य को लेकर चिंतित है। हमारी बेटियों को कुपोषण से बचाने के लिए यह जरूरी है कि उनकी शादी सही उम्र में हो। बता दें कि मौजूदा समय में भारत में लड़कियों के लिए शादी की कानूनी उम्र 18 साल है, जबकि लड़कों के लिए 21 साल। इस योजना को व्यवहार में लाने के लिए सरकार बाल विवाह निषेध अधिनियम, विशेष विवाह अधिनियम और हिंदू विवाह अधिनियम में बदलाव करने के बारे में विचार कर रही है।
जया जेटली की अगुवाई में नीति आयोग के एक टास्क फोर्स ने भी इस प्रस्ताव का समर्थन किया था। बीते साल जून में बनाए गए इस टास्क फोर्स के सदस्यों में सरकार के टॉप एक्सपर्ट्स वीके पॉल, स्वास्थ्य मंत्रालय, महिला और बाल विकास मंत्रालय, कानून मंत्रालय के वरिष्ठ अधिकारी शामिल हैं। टास्क फोर्स ने इस प्रस्ताव से संबंधित सुझाव इसी साल दिसंबर में भेजे हैं। टास्क फोर्स ने इस बात पर बल दिया है कि पहली प्रेगनेंसी के समय एक महिला की उम्र कम से कम 21 साल होनी चाहिए। इस निर्णय से देश भर में मिलीजुली प्रक्रियाएं सामने आ रही है। कोई इसे समय की मांग तो कोई अनावश्यक कदम बता रहा है। आज और कल यानी 17 दिसंबर को हड़ताल की वजह से बैंक का कामकाज प्रभावित रहेगा। 9 लाख बैंक कर्मचारियों के हड़ताल पर जाने से चेक क्लियरेंस, फंड ट्रांसफर प्रभावित होगा। वैसे तो हड़ताल 16 और 17 दिसंबर को है और वही 18 दिसंबर को शिलोंग में बैंकों में कामकाज नहीं होगा। इस दिन यूसोसो थाम की पुण्यतिथि है। इसके अलावा 19 दिसंबर को रविवार का दिन है। कहने का मतलब यह है कि 19 दिसंबर तक देश के अलग-अलग हिस्सों में बैंकों में कामकाज प्रभावित रहेगा। ऐसे में सुचारू ढंग से कामकाज के लिए 20 दिसंबर का इंतजार करना होगा। United Forum of Bank Unions ने 16 और 17 दिसंबर को दो दिवसीय हड़ताल का आह्वान किया है। इससे पहले State Bank of India, Indian Bank, UCO Bank, Central Bank of India, Bank of India, Punjab and Sind Bank और केनरा बैंक जैसे सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों ने अपने कर्मचारियों से दो दिवसीय हड़ताल शुरू करने के निर्णय को वापस लेने की अपील की थी। बता दें कि यूएफबीयू नौ यूनियनों का एक छत्र निकाय है, जिसमें अखिल भारतीय बैंक अधिकारी परिसंघ, अखिल भारतीय बैंक कर्मचारी संघ और राष्ट्रीय बैंक कर्मचारी संगठन शामिल है। इस यूनियन के अधीन 9 लाख कर्मचारी है। United Forum of Bank Unions के आह्वान पर सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों के निजीकरण के विरोध में 16 और 17 दिसंबर को बैंक कर्मचारी देशव्यापी हड़ताल करेंगे। पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट ने एक मामले की सुनवाई के दौरान यह स्पष्ट कर दिया कि अगर दो वयस्क आपसी सहमति से कुछ दिन साथ रहे तो इसका अर्थ यह नहीं कि वे वास्तव में लिव इन रिलेशनशिप में हैं। उच्च न्यायालय का कहना कि कोई कपल कितने लंबे समय से साथ रह रहा है और साथ में वह सामने वाले के लिए अपने कर्तव्यों का पालन कर रहा है, जिम्मेदारी उठा रहा है या नहीं, इन सबसे मिलकर ही कोई रिश्ता शादी के समान होता है। हाईकोर्ट के जज मनोज बजाज ने यमुनानगर जिले के एक कपल की ओर से फाइल की गई याचिका को खारिज करते हुए यह आदेश दिया। इस कपल ने अपने परिवार से सुरक्षा की मांग करते हुए हाईकोर्ट में अर्जी दी थी।
यह कपल पिछले कुछ दिनों से लिव इन रिलेशनशिप में रह रहा था। हाईकोर्ट ने इस तरह की अर्जी दायर करने के लिए इस जोड़े पर पच्चीस हजार रुपए का जुर्माना भी लगाया। पीठ 18 साल की लड़की और 20 साल के लड़के द्वारा दायर याचिका पर विचार कर रही थी, जिन्होंने दावा किया था कि वे एक दूसरे से प्यार करते हैं और वयस्क होने पर शादी करने का फैसला किया है। सुरक्षा याचिका में यह कहा गया था कि लड़की के माता-पिता उनके खिलाफ है और उन्होंने अपनी पसंद के लड़के के साथ उसकी शादी करने का फैसला किया है और उन्हें झूठे आपराधिक मामले में फंसाने की चेतावनी भी दी है, इसलिए वे अब लिव इन रिलेशनशिप में साथ रहते हैं। कोर्ट ने याचिका को खारिज करते हुए कहा कि लिव इन रिलेशनशिप एक दूसरे के प्रति कुछ कर्तव्यों और जिम्मेदारियों के निर्वहन के साथ मिलकर ऐसे रिश्तों का वैवाहिक संबंधों के समान बनाती है। चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर ने एक बार फिर से बिहार के सीएम नीतीश कुमार के साथ काम करने की इच्छा जताई है। मौजूदा समय में ममता बनर्जी के लिए काम कर रहे प्रशांत किशोर ने एक इंटरव्यू में खुलकर अपनी बात सामने रखी और ममता बनर्जी के बयानों से उलट कहा कि बिना कांग्रेस के मजबूत विपक्ष की संभावना कम है। पीके ने एक सवाल के जवाब में यह भी कहा कि बीजेपी 2017 के मुकाबले 2022 में उत्तर प्रदेश में ज्यादा सीटें ला सकती है। बता दें कि प्रशांत किशोर ने सितंबर 2018 में जेडीयू ज्वाइन कर अपने राजनीतिक करियर की शुरुआत की थी, लेकिन नीतीश कुमार के साथ उनका लंबा नहीं चला और कुछ ही समय में उन्होंने पार्टी और राजनीति दोनों ही छोड़ दी। राहुल गांधी प्रधानमंत्री बन सकते हैं या नहीं, इस सवाल पर किशोर ने जवाब दिया कि वह पीएम बन सकते हैं। साथ ही उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी गांधी परिवार के बिना भी चल सकती है। प्रशांत किशोर से यह भी पूछा गया कि क्या गांधी परिवार कांग्रेस को गैर गांधी नेता के नेतृत्व में चलने देगा, तो उन्होंने जवाब हाँ में दिया। हालांकि उन्होंने अपने जवाब में यह भी जोड़ा कि अगर कांग्रेस के बाकी नेता ऐसा चाहे तो यह हो सकता है। प्रशांत किशोर से यह भी पूछा गया कि ऐसा कौन सा नेता है जिनके साथ वह कभी काम नहीं करना चाहेंगे। प्रशांत किशोर ने जवाब में अमरिंदर सिंह का नाम लिया। उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री व सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने कहा है कि किसानों की हत्या के दोषी केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्र को केंद्र सरकार तत्काल बर्खास्त करे, अन्यथा प्रदेश में बुलडोजर अभियान, माफिया उन्मूलन सब बेमानी साबित होगा। जौनपुर में विजय यात्रा निकालने से पहले अतिथि गृह में मीडिया के साथ बातचीत में अखिलेश यादव ने कहा कि पूरी दुनिया में शायद ऐसा हुआ जहां किसानों को जीप से कुचला गया है। किसान अन्नदाता है, हमारा पेट भरता है, आज उसको न्याय नहीं मिल पा रहा है, इसका जिम्मेदार कौन है? अब तो जांच में सब चीजें बाहर आ गई है। अगर कोई जिम्मेदार है तो भाजपा नेता और साजिशकर्ता केंद्र के गृह राज्य मंत्री हैं। सरकार उन्हें तत्काल बर्खास्त करे। इस क्रम में उन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश की जनता बदलाव चाहती है।
बदलाव के लिए सपा का विजय रथ जनता के बीच में जा रहा है। उनका लगातार समर्थन मिल रहा है। एक सवाल के जवाब में अखिलेश यादव ने कहा कि अगर राकेश टिकैत चुनाव लड़ना चाहे तो वे उनका स्वागत करेंगे। राकेश टिकैत किसानों के एक बड़े नेता हैं, उनका आंदोलन भी राजनीति से दूर रहा है। ऐसे में यह फैसला उनको लेना है। अगर वे चुनाव लड़ने की इच्छा रखते हैं, हम उसका स्वागत करेंगे। उन्होंने कहा कि देश में डीजल व पेट्रोल कंपनियों को मुनाफा हुआ, जिसे अमीर की तिजोरियों में भरा गया है।
ब्रिटेन में कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन का संक्रमण डराने लगा है। यहाँ बीते 24 घंटे में कोरोना के सारे पिछले रिकॉर्ड ध्वस्त हो गए हैं। अब तक के सबसे अधिक अठहत्तर दैनिक कोरोना वायरस के रिकॉर्ड केस दर्ज किए गए हैं। तो डोमिनिकन गणराज्य में रनवे पर निजी विमान दुर्घटनाग्रस्त हो गया। इसमें नौ लोगों की मौत होने की आशंका है। इस गल्फ स्ट्रीम विमान में सात यात्री और दो क्रू सदस्य सवार थे। इसी बीच मंगल ग्रह पर बस्तियां बसाने का सपना देखने वालों के लिए अच्छी खबर है। इस ग्रह के ग्रैंड कैनियन में बड़ी मात्रा में पानी छिपा मिला है। वहीं उड़ान के दौरान लापरवाही की एक घटना हुई। इंडिगो एयरलाइन के एक एयरक्राफ्ट में सामान रखते समय एक लोडर को नींद आ गई और वह मुंबई से अबू धाबी पहुंच गया। इसी बीच राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद बांग्लादेश की अपनी पहली तीन दिवसीय राजकीय यात्रा पर ढाका पहुंचे हैं। वे राजधानी ढाका में रमना काली मंदिर के नवनिर्मित परिसर का लोकार्पण करेंगे, जिसे 1971 के युद्ध के दौरान पाकिस्तानी सेना ने पूरी तरह ध्वस्त कर दिया था और परिसर में मौजूद करीब 100 हिंदुओं का नरसंहार किया था। दुनिया की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
ओमिक्रॉन के कहर के बीच ब्रिटेन से डराने वाली खबर आ रही है। यहाँ बीते 24 घंटे में कोरोना के सारे पिछले रिकॉर्ड ध्वस्त हो गए हैं। अब तक के सबसे अधिक 78,610 दैनिक कोरोना वायरस के रिकॉर्ड केस दर्ज किए गए हैं। ब्रिटेन के स्वास्थ्य विभाग के अनुसार यह अब तक एक करोड़ से अधिक लोग कोरोना संक्रमित हो गए हैं, जबकि ब्रिटेन की कुल आबादी लगभग 6.7 करोड़ है। पूरे ब्रिटेन में कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के बढ़ने के साथ प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने संक्रमण की तेज लहर की चेतावनी दी है। एक स्टडी में भी दावा किया गया है कि ब्रिटेन में यदि अतिरिक्त नियंत्रण के उपाय नहीं किए गए तो नए साल में अप्रैल तक ओमिक्रॉन वेरिएंट से 25 से पचहत्तर हजार लोगों की मौत हो सकती है। यह जनवरी 2021 के दौरान बड़े पैमाने पर हुए संक्रमण और अस्पताल में दाखिल कराने के मामले में तुलना उच्च स्तर तक पहुंच सकता है। प्रतिदिन अस्पताल में भर्ती होने वाले मरीजों का आंकड़ा 2000 से अधिक पहुंच सकता है। एक स्वास्थ्य अधिकारी ने कहा कि यूरोप में क्रिसमस और न्यू ईयर की तैयारियां जोरों पर है, लेकिन इस तरह से संक्रमण की बढ़ती रफ्तार लोगों को निराश कर सकती है। इस बीच यूरोपीय आयोग के अध्यक्ष उर्सुला वॉन डेर लेयन ने कहा कि यूरोपीय संघ ओमिक्रॉन से लड़ने के लिए तैयार है। यहाँ करीब छियासठ फीसदी आबादी संपूर्ण टीकाकरण कर चुकी है, लेकिन तेजी से बढ़ रहे कोरोना वायरस के मामलों ने चिंता बढ़ा दी है। हैरत यह है कि 100 से अधिक सांसदों ने महामारी के बढ़ते प्रसार को रोकने के उपाय के खिलाफ मतदान किया है।
डोमिनिकन गणराज्य से एक दुखद घटना सामने आई है। यह एक रनवे पर निजी विमान दुर्घटनाग्रस्त हो गया। इसमें नौ लोगों की मौत होने की आशंका है। इस गल्फ स्ट्रीम विमान में सात यात्री और दो क्रू सदस्य सवार थे। खबरों की माने तो मारे गए नौ लोगों में से सभी सात पैसेंजर्स और क्रू के दो मेंबर्स शामिल हैं। हालांकि इसकी अभी तक आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है। यह विमान सेंटो डोमिंगो के लास अमेरिका अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर दुर्घटनाग्रस्त हो गया। विमान कंपनी हेलिडोसा एविएशन ग्रुप ने इस हादसे की पुष्टि की है। दुर्घटना का कारण या आपातकालीन लैंडिंग की बात का अभी पता नहीं चला है। कंपनी ने ट्विटर पर पोस्ट किए गए एक बयान में लिखा कि हमारी कंपनी सक्रिय रूप से अधिक जानकारी प्राप्त करने और बचाव टीमों के साथ काम कर रही है। साथ ही कहा कि हमारे लिए यह हादसा काफी दुखद है। हम उन परिवारों के साथ हैं जो हमारे साथ इस कठिन समय से गुजर रहे हैं। विमान में सवार लोगों की पहचान अभी भी की जा रही है। इस भयानक हादसे से जुड़े दुर्घटनास्थल की सोशल मीडिया पर वीडियो और तस्वीरें प्रसारित होने लगी है। दूर से ही धुआं उठता नजर आ रहा है। बचाव व राहत दल घटनास्थल पर मौजूद है तथा मलबे को किनारे करने का प्रयास किया जा रहा है। सभी सवार लोगों के परिजनों से संपर्क कर घटना की जानकारी दी जा रही है। प्रशासनिक स्तर पर आवश्यक कदम उठाए जा रहे हैं। मंगल ग्रह पर बस्तियां बसाने का सपना देखने वालों के लिए अच्छी खबर है। यूरोपीय स्पेस एजेंसी ने ऐलान किया कि उसे मंगल ग्रह के ग्रैंड कैनियन में बड़ी मात्रा में पानी छिपा मिला है। मंगल पर पानी की खोज एक्सोमार्स ट्रेस गैस ऑर्बिटर ने की है। इस खोज में सबसे अच्छी बात यह है कि पानी का विशाल भंडार वल्सेस मरिनर्स की सतह के मात्र तीन फुट नीचे मिला है। वल्सेस मरिनर्स एक विशाल घाटी है जो तीन हज़ार आठ सौ बासठ किलोमीटर के इलाके में फैली हुई है। पानी से भरा यह इलाका आकार में नीदरलैंड के आकार के बराबर है। याद रहे, सबसे पहले अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने साल 2006 में तस्वीरें जारी करके कहा था कि मंगल ग्रह पर पानी के साक्ष्य मिले हैं। इन तस्वीरों से पता चला था कि साल उन्नीस सौ निन्यानवे और 2001 के बीच में लिक्विड वाटर मंगल ग्रह पर मौजूद था। 31 जुलाई 2008 को नासा के फोनिक्स मार्स लैंडर्स ने इस बात की पुष्टि की कि मंगल ग्रह पर बर्फ मौजूद है। इसमें भी वही तत्व पाए गए हैं जो धरती पर मौजूद पानी में है। दरअसल लाल ग्रह पर कई सूख चुकी घाटियां और नदियों के इलाके हैं, जिससे लंबे समय से यह अनुमान जताया जा रहा है कि वहां पर कभी पानी बहता था। नासा का रोवर मार्स में घूम रहा है ताकि जेजोरो क्रेटर में खुदाई की जा सके। यह झील तीन दशमलव पाँच अरब साल पहले पानी से भरी हुई थी। गौरतलब है कि अरबपति एलॉन मस्क मंगल ग्रह पर इंसानी बस्ती बसाना चाहते हैं। यह खोज इस दिशा में मील का पत्थर साबित हो सकती है।
इंडिगो एयरलाइन का ए थ्री ट्वेंटी एयरक्राफ्ट मुंबई से अबू धाबी जाने के लिए तैयार हो रहा था। कार्गो कंपार्टमेंट में धड़ाधड़ सामान लादे जा रहे थे। कामकाज से थके एक लोडर ने कुछ देर आराम करने की सोची और उसे गहरी नींद आ गई। इस बीच कार्गो ने उड़ान भरी तो झटके से उसकी नींद खुली, लेकिन कार्गो का दरवाजा बंद था। यूएई की राजधानी में प्लेन के लैंड करने पर कार्गो का दरवाजा सामान उतारने के लिए खोला गया तो अधिकारी दंग रह गए कि लोडर उसी में पड़ा हुआ था। अबू धाबी के अधिकारियों ने लोडर की मेडिकल जांच की। उसकी शारीरिक हालत स्थिर और सामान्य पाई गई। बताया जा रहा है कि स्टाफ की गिनती करने के बाद कार्गो के दरवाजे बंद किए गए थे। ऐसे में स्टाफ की गिनती के दौरान बड़ी चूक मानी जा रही है। हालांकि यह कोई पहला मामला नहीं है जब लोग इस तरह एक देश से दूसरे देश पहुंच गए हो। छह साल पहले अमेरिका में ऐसी घटना घटी थी जब एक वर्कर सिएटल से कार्गो डिपार्टमेंट में बैठकर लॉस एंजलिस पहुंच गया था। मुंबई एयरपोर्ट पर भी यह कोई पहली घटना नहीं है। 1960 के दशक में ऑस्ट्रेलिया के पूर्व एथलीट रेक्स स्पायर्स के पास पैसे ही नहीं थे और वह एयर इंडिया की फ्लाइट से कार्गो बॉक्स में इंग्लैंड से ऑस्ट्रेलिया उड़ चले थे। हालांकि उन्होंने जानबूझकर ऐसा किया था। बहरहाल इस घटना ने एक बार फिर अपनी चूक को सुधारने का मौका दिया है। इस तरह के हादसे में किसी की जान भी जा सकती है। साल 1971 में पाकिस्तान से बांग्लादेश को आज़ादी मिली थी। बांग्लादेश को स्वतंत्र कराने में भारत की अहम भूमिका रही है। रामनाथ कोविंद बुधवार को बांग्लादेश की अपनी पहली तीन दिवसीय राजकीय यात्रा पर ढाका पहुंच गए हैं। यहां पहुंचने के बाद उन्हें 21 तोपों की सलामी दी गई। बांग्लादेश के राष्ट्रीय एम अब्दुल हमीद ने अपनी पत्नी रशीद खानम के साथ उनकी आगवानी की थी। वे राजधानी ढाका में रमना काली मंदिर के नवनिर्मित परिसर का लोकार्पण करेंगे। विदेश सचिव हर्षवर्धन श्रृंगला ने बताया कि 27 मार्च 1971 को बांग्लादेश मुक्ति संग्राम के दौरान पाकिस्तानी सेना ने बांग्लादेश की राजधानी ढाका में रमना काली मंदिर को न सिर्फ ध्वस्त कर लिया था, बल्कि इसमें मौजूद करीब 100 हिंदुओं का नरसंहार भी किया था। उस समय श्रीमंत स्वामी परमानंद गिरी मंदिर के पुजारी थे। रमना काली बाड़ी के नाम से भी जाना जाने वाला यह मंदिर मुगल काल का है। हरिचरण गिरी द्वारा पुराने अखड़े के बगल में बनाया गया मंदिर यूं तो हिंदू शैली की वास्तुकला का प्रतिनिधित्व करता है, लेकिन इसमें मुस्लिम शैली की झलक भी देखी जा सकती है। दस्तावेजों से पता चलता है कि 16वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में केदार राय, विक्रमपुर और श्रीपुर के जमींदार ने अपने गुरु के लिए इस मंदिर का निर्माण किया था। इसकी तुलना एक रत्न मंदिर से की जा सकती है। परिसर में कई पुराने और नए स्मारक मंदिरों की संरचना मौजूद थी। इस प्रांगण में हरिचरण और गोपाल गिरी की समाधि थी। अब इस मंदिर को फिर से बनाया गया है।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS। नमस्कार।